नमस्कार दोस्तों सुआगरे आप सभीका तिकिराज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है एक्सिस मोबाइल एप को कैसे यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों यह जो एप है बहुत काम का एप है अगर दोस्तों आपके भी जो बेंग एकाउंट है वो एक्सिस पढ़ें तो दोस्तों यहाँ पे आपको काफी सारे फ्यूचर्स इसी एप में मिल जाते हैं जैसे कि मान देजी दोस्तों आपको कुछ चीजे निकालना है ठीक तो बहुत ही useful app है तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको जितना हो सके उतना highlight करके बता रहता हूँ कि क्या क्या future से ठीक है यहाँ पे दोस्तों एक ही वीडियो पे सब कुछ completely मैं आपको बता तो नहीं पाऊंगा तो दोस्तों वीडियो description पर आपको जो है link मिल जाएगा और किसी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा आपको app जो है download कर लेना है play store से यहाँ पे आप login वगरा कर लीजी ठीक है तो यहाँ पे login वगरा आप कर लीजेगा तो login करने के बाद दोस्तों यहाँ पे login का option मिलेगा और यहाँ पे दोस्तों आपको mpin भरना होता है ठीक है तो यह दोस्तों आप यहाँ पे भर लीजेगा तो ये भारने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर इंटरफेस मिल जाएगा ठीक है तो सबसे पहला जो option यहाँ पर होगा दोस्तों आपका accounts तो यहीं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका balance बगएरा सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है तो आप यहाँ पे होम पे क्लिक कीजिए तो होम पे डारेकल आप पहुंच जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे फान ट्रांसफर तो दोस्तों फान ट्रांसफर होते क्या है मैं आपको यह भी बता देता हूँ फान ट्रंसफर डोस्तों जो सब्सक्राइब किसी बहुंच को किसी भी बंदे को पैसा ट्रांसफर करना चाए और यहाँ से किया जाते हैं ठीक है फिये प correlate करना होते है यहाँ पे आपको बैंक सेलेक करना होते अगर Dear था और दोस्तव कुक्त कि वह का option से ठीक है जहाप यहाप पेसा बगएरा इंवेस्ट कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाप पे credit cards का option है investment का option मिल जाएगा ठीक है तो इस तरीके के दोस्तों बहुत सारे features है और यहाप पे payments का option मिल जाएगा payments के अंदर पे दोस्तों आपको मिलेगा fund transfer, pay my dues, pay bills ठीक है तो इस तरीके के दोस्तों complete setting आपको यहाप पे देखने को मिल जाएगा ठीक है products के अंदर पे भी दोस्तों यहाप पी मिलेगा आपको accounts, credit cards होगा, FDRD loans ठीक है सब कुछ आपको यहाप देखने को मिल जाएगा ठीक है तो उसके बाद दोस्तों यहाप अगर आपको मान लिजे कुछ apply करना है जैसे कि pre-approved offers तो आप वो यहाप पे कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाप पे आपको मिलेगा insurance ठीक है यहाप पे credit card का option भी मिल जाते है और loan का option भी मिल जाते है आमान दीजे आपको कुछ apply करना है तो वो चीज़ आप यहां से कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे होगा आपका प्रोफाइल तो प्रोफाइल में जाके भी दोस्तो आप बहुत कुछ देख सकते हैं जैसी कि आपका email चैंज करना है वो यहां से कर सकते हैं बोबाइल नमबर वगेरा चेंज कर सकते हैं सब कुछ अपडेट कर सकते हैं मैंने जैसे के आपको कहा KYC apply कैसे करना है तो KYC आप दोस्तों यही से अप्लोट कर सकते हैं ठीक है तो बहुत ही दोस्तों बड़िया फ्यूचर है बहुत ही बड़िया एप है आप इसको यूज कर करने के जरूरत ही नहीं है अगर आप एकाउन पर जाते हैं तो डारेक्ट लिए आपको मिल जागा या फिर आप यहाँ से भी देख सकते हैं ठीक है तो दोस्तों यहीं है आपका Axis Mobile App तो इसके related दोस्तों आपको बहुत सारे वीडियो मिलने वाला है तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे मैंने दोस्तों कहा था कि एक ही वीडियो में हम Axis Mobile को completely cover नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए आपको जो है हमारे साथ जूरना होगा सब्सक्राइब कर ताकि आपको इसके related सब यहां पर जो update से वह मिलते रहे तो किस तरह के वीडियो चाहिए आप दोस्तों हमें सजेस्ट कर सकते हैं फिलाल दोस्तों Axis Mobile App पर बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक्स फूर